हेलो एवरीवन, तो कैसे आप सभी? I hope आप सभी स्टूडेंट ठीक होंगे। तो मैं विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने परिवार CollegeUpdates में। तो देखिए, एक्चुअली बात यह है कि जो सोल के जो Q4 Semester के जो स्टूडेंट है उनको सबसे बड़ा जो कन्फ्यूज़न यही हो रहा है, जो हिंदी ए बी सी है आपके मिल के अंदर, ठीक है, ये मैं अब बात कर रहा हूँ मिल के अंदर बी ए और बी कॉम प्रोग्राम की जो हिंदी है सेम है, पहले तो आप इसको आप नोट कर लीजिए। तो उसका जो एग्ज़ाम पैटर्न है उसको लेके स्टूडेंट काफ़ी कंफ्यूज है, क्योंकि हिंदी ए बी और सी तीनों के जो नेम है वो एक जैसे ही है, पूरे एक ही है। हिंदी गद्य और विकास ऐसे ही लिखा हुआ है तीनों में। तो जो तीनों के जो जो बुक का जो नेम है वो सेम ही है, बट ए बी सी करके दे रखा है। अब इसी को लेके स्टूडेंट कंफ्यूज ये हो गए हैं कि कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है हमें। जैसे हमें तो हिंदी ए मिली है, बी मिली है, सी मिली है। तो देखिए, मैं आपको कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ इसी को लेकर। पहली चीज़, एग्ज़ाम में जब आप बैठोगे तो आपको हिंदी ए बी सी तीनों में से कोई भी एक हिंदी का पेपर मिल सकता है। देखिए, अब अगर जैसे मान लीजिए आपके Q4 Semester के प्रोफाइल में आपका हिंदी ए है, बट आप जब एग्ज़ाम देने जाओगे अगर आपको वहाँ हिंदी बी भी मिल जाए ना, तो भी आप ये मत सोचना कि रॉन्ग पेपर आ गया। रॉन्ग नहीं है, तीनों ही जो पेपर है वो सेम ही है। फिर फ़र्क क्या है, जो ए बी सी में डिवाइड क्यों रख कर रखा है, वो मैं आपको बता दूँ। एक्चुअली बात ये है कि ए जो है वो एडवांस लेवल है, बी जो है वो उसका मिड का है, और सी जो है वो बिल्कुल नी, नीचे का है। बट अगर आप इन तीनों बुक्स को अगर डाउनलोड करोगे तो जो तीनों में जो ग्रामर है, जो ग्रामर के जो क्वेश्चंस है वो तीनों सेम है। मतलब कि जो तीनों में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ग्रामर के क्वेश्चन है वो सेम ही पूछे जाएंगे। सिर्फ फ़र्क क्या है, फ़र्क है सिर्फ चैप्टर्स का। जो चैप्टर्स रहेंगे वो अलग-अलग है तीनों में। तो आप एक काम करना, आप ग्रामर जो तैयारी करो, ग्रामर की आप तैयारी करो, जो हिंदी ए बी सी आप किसी से ही बिलोंग करते हो उससे कोई मतलब नहीं है, बट थोड़े से चैप्टर ज़रूर पढ़ जाना, क्योंकि चैप्टर्स में से क्वेश्चन एक दो आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो हिंदी ए बी सी सिर्फ एक कंफ्यूज करने के लिए लेवल के हिसाब से इन्होंने डिवाइड कर रखा है। है तीनों एक ही, तीनों का नेम एक ही है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आप जब पेपर देने जाओगे तो आपको कोई भी पेपर क्वेश्चन पेपर में मिल सकता है। आप ये मत कहना कि सर मैंने तो इंग्लिश हिंदी सी थी बट मुझे ए कैसे मिल गया, मेरी हिंदी बी थी मुझे बी कैसे, वो सी कैसे मिल गया। ऐसा कुछ नहीं, जो आपको हिंदी मिले उसको सॉल्व कर देना और जमा कर देना, क्योंकि रेगुलर के साथ भी ऐसे ही हुआ था। कई सारे क्वेश्चन पेपर इधर उधर हुए थे, बट जब हमने फाइनल उनसे पूछा तो उनका यही कहना था कि सारे जो पेपर है वो चेक होंगे और सारे पास हो जाओ, क्योंकि हिंदी का पेपर है। तीनों जो सब्जेक्ट के जो नेम है वो सेम ही है, फ़र्क सब चैप्टर्स का है, चैप्टर्स अलग हैं, बाकी ग्रामर तीनों में सेम ही आएगी। तो आपके पास जो भी हिंदी है उसकी तैयारी करो। अगर बाई चांस अगर पेपर मिसमैच होता है तो ग्रामर तो सेम मिलेगी ना, तो बस पास हो जाओगे आप, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कन्फ्यूज़न था जो मैंने आपको क्लियर कर, कर दिया। कई ऐसे स्टूडेंट है वो कहते हैं सर हिंदी का क्या, क्या इशू आ रहा है, क्या है, समझ में नहीं आ रहा। कुछ नहीं है, आपके पास जो हिंदू हिंदी है वो पढ़ के जाओ, बाकी तीनों हिंदी एक ही है, बस लेवल का फ़र्क है, ठीक है। आपके पास जो क्वेश्चन पेपर आएगा हिंदी का सॉल्व करना है, हिंदी तो सबको आती है, बस ग्रामर तैयार करके जाओ बस, ठीक है। बाकी वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.